दोस्तों क्या आप जानते हैं कि चहरे को खुबसूरत बनाने के लिए घर इलुनुस के भी है जो आपके किचन में ही मौजूद है किचन में मौजूद ये सफेद 5 चीजे आपको बना सकती है बेहत खुबसूरत इसमें पहली चीज है चीनी खुबसूरत त्वचा के लिए आपके किचिन में रखी चीनी फाइदे मन्द हो सकती है इसके लिए एक कटोरी चीनी में थोड़ा ओलिव ओयल और नीबू का रस मिला ले अब इसे अपनी चेहरे पर लगा ले इससे आपका चेहरा स्मूथ और ग्लोइंग हो जाएगा दूसरा, बेकिंग सोडा दाग धबे जुर्यां और पिम्पल्स को दूर करता है पिम्पल्स के लिए एक छोटा चमच बेकिंग सोडा और पानी मिला कर चेहरे पर लगाए दो से तीन मिनट के बाद चेहरे को दोले इससे पिम्पल्स ठीक हो जाएगा तीसरा, दही दही को एक नैचुरल ब्लीच माना जाता है अगर आप किसी शादी या पार्टी में जा रही है तो बस एक चमच दही, आदा चमच शहद और नीबू मिला कर अपने चेहरे पर लगाए 15-20 मिनट के बाद चेहरे को गुनगुने पानी से धोले नमक आपकी तवचा के लिए नमक एक अच्छा टोनर है फेस स्करब के लिए एक चमच नमक और एक चमच ऑलिव ओयल मिला कर हलके हाथों से अपने चेहरे पर स्करब करें इसे चेहरा पूरी तरह से साफ हो जाएगा कच्छा दूद कच्छा दूद आपकी तवचा के लिए कई तरह से फाइदे मंद हो सकता है यह tanning, dark circle के लिए भी काफी लाब दायक होता है कच्चा दूद और हल्दी मिला कर अपने skin पर लगाएं यह tanning और dark circles को दूर करता है इसी तरह और भी healthy और beauty tips के लिए subscribe करें